हेलो फ्रेंड्स और मेरे सम्मानित किसान भाइयों, YouTube channel Krishi Gyan में आपका स्वागत है। आज मैं जौ या Barley में लगने वाले रोग, डिजीज, बीमारी व उनका नियंत्रण कंट्रोल से संबंधित वीडियो लेकर आया हूं, क्योंकि अधिकतर इस समय जौ की बालियां निकल चुकी हैं या निकल रही हैं या निकलने वाली हैं। तो किसान भाइयों, जौ का वानस्पतिक name, botanical name Hordeum vulgare है। इसका कुल ग्रेमिनी है। इसमें गुणसूत्रों की संख्या क्रोमोजोम नंबर टू एन बराबर चौदह होते हैं। विश्व में भारत का जौ की खेती करने वाले देशों में छठवां स्थान है। किसान भाइयों, जौ में मुख्य रूप से फफूंद जनित रोग लगने की संभावना रहती है, जैसे गेरुई या रतवा या रस्ट के नाम से भी जानते हैं। गेरुई जो होती है वो दो प्रकार की होती है। नंबर एक काली गेरुई, जिसे ब्लैक रस्ट के नाम से जानते हैं। इसमें तने के ऊपर लंबे लाल भूरे रंग के धब्बे बन जाते हैं। और नंबर दो पर आता है brown रस्ट, जिसे हम भूरी गेरुई के नाम से जानते हैं। इसमें पत्तियों पर धब्बे बन जाते हैं जिनका रंग भूरा या नारंगी हो जाता है। इसके बाद आता है स्मट, जिसे कंडवा के नाम से जानते हैं। ये दो प्रकार का होता है। नंबर एक अनवरत कंडवा, जिसे हम लूज स्मट के नाम से जानते हैं। यह बीज जनित फफूंद रोग है। इसमें जब पौधों में बालियां आती हैं तो उनमें दाने की जगह काला चूर्ण बन जाता है। इसके बाद आता है हमारा बंद कंडवा, जिसे हम Covered Smut के नाम से जानते हैं। यह रोग यूस्टिलागो होर्डाई नामक फफूंद से लगता है। इसमें भी बाली में दानों की जगह काला चूर्ण बन जाता है, जो बहुत महीन झिल्ली में बंद रहता है। किसान भाइयों, अगर हमने जौ की फसल को इन रोगों से नहीं बचाया या नियंत्रण इनका नहीं किया तो 20 से 50 प्रतिशत तक फसल उपज प्रभावित हो सकती है। फफूंद जनित रोग की रोकथाम के लिए बालियां निकलने से पहले हमें कार्बनडाजिम 12% प्लस मैंकोजेब तिरसठ परसेंट की 2 ग्राम मात्रा प्रति लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करने से इनको रोका जा सकता है। अगर किसान भाइयों बालियां आपकी निकल आई हैं, उस स्थिति में हमें प्रोपिकोनाजोल 25% ईसी या टेबुकोनाजोल 25.9% ईसी की 1 एम एल मात्रा प्रति लीटर पानी में मिलाकर या 200 एम एल मात्रा प्रति एकड़ छिड़काव करने से फफूंद जनित रोगों का निदान किया जा सकता है। इसके अलावा किसान भाइयों, एक होता है जौ में मोल्या रोग, जिसे हम Moluya Disease Of Barley के नाम से भी जानते हैं। इसका भी प्रभाव जौ की फसल में देखने को मिलता है। इस रोग से पीड़ित पौधे छोटे व पीले रंग के दिखाई देते हैं। यह रोग नेमाटोड के कारण होता है। इसके कंट्रोल के लिए गर्मियों में खेत की गहरी जुताई कर छोड़ देना चाहिए और हो सके तो एक या दो साल फसल नहीं उगानी चाहिए ऐसे खेतों में। अगर किसान भाइयों मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट में कमेंट कर ज़रूर बताएं कि ये वीडियो मेरी कैसी लगी। धन्यवाद।